इसी में सूख है कि मन चाही चीज, मन चाही व्यक्ति के साथ, मन चाहे कॉंबिनेशन के साथ यदि खाये और उखाते समय यदि मज़ा है, क्या बात है? नमस्कार, Master ACP's में आप सभी का स्वागत है, दिवाली है और महराष्ण में दिवाली के समय, महराष्ण के है पूरे भारत वर्ष में, दिवाली के समय अलग-अलग वेंजन बनाए जाते हैं, तो उसमें से एक मेरे पसंदिता वेंजन है चकली, तो ये चकली जो है, चकली का आठा बनाने से लेके चकली आखरी तक कैसे बनेगी, खाएगे कैसे, ये भी हम बताएंगे, चलो शुरूआत करते हैं, दिवाली के जब हम वेंजन बनाते हैं, तो मुझे मेरे दादी, नानी इन सब की याद आती है, वो इसलिए कि उनके दिवे कुछ बरतन मेरे पास है, और मैंने ऐसा तय किया कि इस दिवाली में जो भी हम खाना बनाएंगे, जो भी वेंजन बनाएंगे, वो उन्ही भरतनों का इस्तेमाल करते हैं बनाएंगे, जैसे देखिए, पुराने स्टाइल की मेरे पास में पाई ली है, जो जिसमें एक नाप होता था, इसको थोड़ा श्टाइल किये, इसके भी ऊपर थोड़ा साम नजर डालिए, इसके भी उपर थोड़ा साँ नजर डालिए, पर जब हम घर में बनाते हैं तो चावल हमको लेना है कोई भी चावल लो जहां तक पुराना चावल है तो अच्छी बात है और यह पुराना चावल पहले हम धो के इसको सुखा लेंगे इस प्रकार से सुखा थे समय धूप में नहीं इसको पंखे की हवा में सुखाना है सबसे पहले हम चावल अच्छे से भून लेंगे इस प्रकार बाद में इसे एक परात में निकालकर ठंडा करेंगे उसके बाद हम लेंगे चने की डाल, उसको भी अच्छे तरीके से भून लेंगे यह चने की डाल होगे उड़त की डाल, इसको भी अच्छे से भूनेंगे कि कियां बयु दाल Kabash Baram कि यह दाले जब हम भुनते हैं तो एक भीनी भीनी महेक आली चेहले तब समयमा कि हम ही यह लए बढ के ब्हुंई पहें अब हमने चने की डाल औरत की डाल चावले बुन ले अब इसमें डालेंगे हम भूंकी डाल मूंकी डाल को भी बढ़िया से हम भोल लेंगे दीमियाच में, उसके बाद है खड़ा धनिया, और खड़ा धनिया थोड़ा सा भोलने के बाद हम इसमें जा लेंगे जीरा, यह नमक मैंने डाल दिया एक छटा, छटा का नाब भी पुराना है, इसको अप अच्छे से ठंडा करके हम चक्की में पीसाई के लिए भेजेंगे, चक्की में जब हम कोई चीज पीसते हैं, तो उस समय ध्यान रखना, मुझे याद है कि जब हम मम्मी हमारी देती थी ये सब पीसने के लिए, तो बोलती थी कि देखना बेटा गेहू के उपर नहीं डालना, चने की दाल जहां पीसते है, चने की दाल के उपर ये डालना, तो हम देखते रहते थे चने की दाल कब जाती, उसमें फिर कई घंटे निकल जाते थे, बच्पन की बाते अलग हैं, ये बाते अलग हैं, आप पि जब हमने आटा बनाया था उसमें भी थोड़ा सा नमख हमने डाला था आप इसको थोड़ा सा हम मसालेदा स्पाइसी बनाएंगे मेरे इसाब से जो मुझे अच्छी लगती है तो इसमें हमने 12-15 लहसुन की कलिया लेली साधा नुसार थोड़ा सा हरी मिर्च मिर्च कैसी तीक विचिंगी है नहीं है उसाब से हरी धनिया और थोड़ा सा दो चम्मज तेल जैसे दो कट्रोवी आटा है दो से तीन चम्मज तेल इसमें डालेंगे और मिक्सी में इससे बारिक कर लेंगे अभी से अच्छे मिला लेंगे मिलाते समय हाथ का इस्सेमाल का दाया पानी डालत कम पढ़ातों जाए क्योंकि ये दाले है दाले पानी ज़्यादा पीती है और ये आटा कैसे मराते है तो हमने देख लिया पर ये दि हमारे पास समय नहीं है तो मैं इस्तिमाल करता हूँ राम बंधू चकली आटा ये इस्तिमाल 100% गैरेंटेड और मुझे बहुत अच्छा ल देखेंगे दस मीट के बाद इसको थोड़ा देख लेना क्योंकि पानी सोक करती है दाले और थोड़ा पानी डालके फिर से इसे गूंद लेंगे ये सारी रेसिपीज जो हम आपको बताते हैं तो ऐसे ज़रूरी नहीं होता कि मैं ही सारी बनाता हूँ माने मैं तो बनाता हूँ या तो परंपरा से चलती है या तो कई आपके जैसे जो खाने में रुची रखते हैं लोग मुझे लेटर लिखते हैं और खत लिखते हैं और कोई फोन करके बताते हैं कि विश्टुज ये बनाई है वो बनाई है तो हम बना लेते हैं और उसके साथ साथ अभी डीप फ्राइ करने से पहले एक बात का द्यान रखो हमें इस्सेमाल करनी है फ्राइ पाउडर जो तेल को हलका करती है तेल में फ्राइ पाउडर लालने के बाद तेल होगा हलका और उसमें जो भी वेंजन हम डीप फ्राइ करेंगे तलेंगे वो कम से कम तेल लेकर बा अब चकली बनाते समय, सबसे पहले जरुई चीज यह है, कि तेल जो है, बहुत थंड़ा भी नीच चाहिए, बहुत ज़्यादा गरम भी नीच चाहिए, धीमी आच में तेल रखना, पहले गरम करो, फिर आज धीमी करो, और तेल फिर इसमें चकली डालने के लिए तैयार होता चकली डालने के लिए हमें साचा लगता है, पितल के भी साचे आते हैं, और लकड़ी का साचा भी आता है, मुझे लकड़ी का साचा ज़ादा पसंद है, साचा इस्तेमाल करते समय, साचे को थोड़ा सा अंदर से तेल लगा लो, ताकि इसमें जो आटा भरेंगे, वो आसा इसे निकल जाए एक बात का और ध्यान रखना है कि आटा भरते समय दो पॉर्शन में नहीं डालना नहीं तो बीस में से चकली टूड जाएगी एक संद हिसाब से डालना है कई लोग मेरी मम्मी जो है न चकली का सासा लेकर डिरेक्ट तेल में डालती थी हमें आदत नहीं हम इ है डिली रहीजिए अजय है और चकली तरनी के बाद ऐसे अलग अलग लगागा लगा रखे रखे ताकि वो नरम न पड़े क्या वाद है वाद वाद दिस इज लाइफ इसी में सूख है कि मन चाही चीज मन चाही व्यक्ति के साथ मन चाही कॉंबिनेशन के साथ यदि खाए और वो खाते समय यदि मज़ा है क्या बात है तो भाई चकली कैसे बना है हमने देखा इत्मिनान से बनाओ दिल लगा के बनाओ सब चीज अच्छी बनेगी और देखते ही मास्ट रिस्पीज लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर भी करें